हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज हम आपको live options trading कैसे करते हैं और options trading पे स्टॉप लॉस ऑर्डर कैसे लगाते हैं zerodha ऐप के थ्रू, वो हम आपको सिखाने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आप zerodha ऐप से options trading करना सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आप अंत तक देखिएगा। अंत तक देखेंगे तो डेफिनेटली आप चीज़ें सीख जाएंगे। तो चलिए गाइस, हम बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करना होगा जिसमें आप अपना व्यू बनाना चाहते हैं बाइंग का। मैंने 17,700 का सी एक स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट किया है जिसका प्रीमियम चल रहा है लगभग तीन सौ तिरानवे का। लेकिन गाइस ये तीन सौ तिरानवे जो प्राइस है वो काफ़ी मुझे हाई लग रहा है, ये प्राइस मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। तो मैं जो है इस प्राइस को कम करके अपना लिमिट ऑर्डर लगा करके अपना एक व्यू बनाना चाहता हूँ बाइंग का। मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहूँगा, लिमिट ऑर्डर और मार्केट ऑर्डर में डिफरेंस ज़्यादा कुछ है नहीं। मार्केट ऑर्डर पे आप मार्केट प्राइस पे अपना व्यू बनाएंगे बाइंग का, जैसे कि अभी तीन सौ तिरानवे का प्राइस चल रहा है, आप उसी प्राइस पे अपना व्यू बनाएंगे बाइंग का। और मैं यहाँ लिमिट ऑर्डर सेलेक्ट कर रहा हूँ, यानी कि मैं अपना मनपसंद प्राइस सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आप options trading कभी भी करेंगे तो आप अपना लिमिट ऑर्डर बिल्कुल सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि ऑप्शंस पे कुछ ज़्यादा ही वोलाटिलिटी होता है। तो हम जैसे कि तीन सौ तिरानवे के रेंज पे अगर हम अपना व्यू बनाएंगे बाइंग का और मार्केट ऑर्डर पे अपना ऑर्डर प्लेस करेंगे तो हो सकता है हमारा ऑर्डर जो है तीन सौ चौरानवे, तीन सौ पंचानवे के रेंज पे लगे, ठीक है। तो मैंने अपना एक व्यू बनाया बाइंग का तीन सौ पंचानवे के रेंज पे। अब देखते हैं हमारा प्राइस कितने टाइम पे आता है। मैंने लिमिट ऑर्डर तो अपना एक लगा दिया था तीन सौ पंचानवे का, तो देखते हैं कितने टाइम पे हमारा रेंज पे हमारा प्राइस आता है। तो गाइस हमारा ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो चुका है और हमको कुछ प्रॉफिट भी दिख रहा है। हमको लगभग पचास बावन रुपये का प्रॉफिट दिख रहा है, साठ पैंसठ रुपये का, ठीक है। तो देखिए जैसे ही आप ऑर्डर लगाएंगे और आप परफेक्ट टाइम पे एंट्री करेंगे, परफेक्ट प्लेस पे एंट्री करेंगे, तो आपको प्रॉफिट दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो देखिए अभी हमको सिर्फ दो से तीन मिनट ही हुए हैं और हमारा जो प्रॉफिट है लगभग तीन सौ रुपये का भी दिखा रहा था। मैं सिर्फ एक लॉट बाय किया हूँ निफ्टी फिफ्टी पे। निफ्टी फिफ्टी पे एक लॉट जो आता है वो पचास क्वांटिटी का आता है। मैं लगभग तीन सौ पंचानवे के रेंज पे अपना व्यू बनाया हूँ बाइंग का और अभी इसका प्राइस चल रहा है चार सौ रुपये, चार सौ पच्चीस रुपये, चार सौ रुपये पच्चीस पैसे, ठीक है, चार सौ दो रुपये। देखिए तो हमको लगभग चार सौ समथिंग का प्रॉफिट भी दिख रहा है। तो गाइस देखिए इतने तेज़ी से आपको ऑप्शंस पे प्रॉफिट होने वाले हैं। तो ये काफ़ी कमाल का प्रोडक्ट होता है, काफ़ी कमाल का फीचर्स होता है। आपको ऑप्शन आना चाहिए, अगर आप ऑप्शन अच्छे से करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा पैसा मिलेगा ऑप्शन से, ठीक है। तो पहले आप ऑप्शन सीखिएगा, सीख के ही ट्रेडिंग कीजिएगा, बिना सीखे करेंगे तो आपको बड़ा नुकसान हो सकता है, ठीक है गाइस। तो चलिए अब हम समझते हैं कि ऑप्शंस पे स्टॉप लॉस ऑर्डर कैसे प्लेस करते हैं। तो चलिए गाइस अब हम समझते हैं कि अब हमको स्टॉप लॉस ऑर्डर कैसे प्लेस करना है। तो जो आपका ऑर्डर चलते रहेगा उसी को क्लिक करना है। उसके बाद आपको एग्जिट के ऑप्शन पे आ जाना है। एग्जिट के ऑप्शन पे आने के बाद आपको एसएल को क्लिक करना है। एसएल को क्लिक करने के बाद यहाँ आपको प्राइस डाल देना है। आप जिस प्राइस पे अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना चाहते हैं वो प्राइस यहाँ ऐड कर देना है और नीचे ट्रिगर पे आप अपना एक और स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा देंगे। आपको दो स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना होगा। जिस टाइप से मैंने अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाया है उसी टाइप से आपको भी लगाना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आपको स्वाइप कर देना है तो आपका ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो जाएगा और ये जो चीज़ें हैं आपको ऑर्डर पे दिखाई देगा। तो चलिए हम ऑर्डर को क्लिक करते हैं, ठीक है। तो ये पोर्टफोलियो है, मैंने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। मैं आपको ऑर्डर को दिखाता हूँ, हमारा पोजीशन ये देखिए, यहाँ देखिए हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर शो कर रहा है 340 से 345 के बीच में हम एग्जिट हो जाएंगे गाइस, ठीक है। तो इस टाइप से आपको अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना होता है, काफ़ी आसान है, ठीक है। आप एक दो बार ये वीडियो देखेंगे तो आपको प्रॉपर क्लियर समझ आ जाएगा, ठीक है। और अब मैं आपको बताता हूं कि अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर को कैसे मॉडिफाई करते हैं, ये भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। कई बार क्या होता है, हमको बहुत बड़ा प्रॉफिट हो जाता है, अब हमको एग्जिट भी नहीं होना होता है और अभी हमको अपना प्रॉफिट और ट्रेल करना होता है, तो इसके लिए आपको अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर मॉडिफाई करना होता है। तो वो कैसे करते हैं, चलिए वो भी हम समझते हैं। तो गाइस देखिए अभी हमको लगभग चार सौ सत्तावन, पाँच सौ पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट दिख रहा है। अब हम समझते हैं कि अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर को मॉडिफाई कैसे करेंगे। तो आपको सिंपली ऑर्डर पे जाना है और आपको जो स्टॉप लॉस ऑर्डर लगे रहेगा उसी को क्लिक करना है और वहां मॉडिफाई के ऑप्शन को क्लिक करना है। मॉडिफाई के ऑप्शन को क्लिक करने के बाद अब आप अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर को चेंज कर सकते हैं। ये प्राइस पे मैं लगभग तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ पचास डाल रहा हूं और ट्रिगर पे मैं लगभग तीन सौ पचपन डाल रहा हूं, ठीक है। मैं दस रुपया ऊपर बढ़ा दिया अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर को। अब मैं सिंपली सबमिट कर रहा हूं। अब ये देखिए मेरा स्टॉप लॉस ऑर्डर मॉडिफाई हो गया और ये मेरा प्रॉफिट और बढ़ गया, ठीक है। तो इस टाइप से आपको अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर को ट्रेल करते रहना है और आपको बड़ा प्रॉफिट बुक करना है गाइस। ये प्रॉफिट को मैं अभी और लंबा ले जाऊंगा, मैं और बड़ा प्रॉफिट बुक करूंगा, ठीक है। तो ऐसा ही आप लोगों को अपने स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना है, इसी टाइप से आपको ट्रेडिंग करना है। और अगर आपको ऑप्शंस सीखना है डीपली तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बाय।